हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। एसएससी कांस्टेबल जीडी 2018 का फाइनल रिजल्ट निकल गया, ज्वाइनिंग हो गई हमारे साथियों की, कुछ बची हुई है ज्वाइनिंग। इसके अलावा कुछ हमारे साथी विदहेल्ड हैं, कुछ हमारे साथी ऐसे हैं जो कोर्ट केस के बाद में उनका मेडिकल हो गया, लेकिन वो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि मेरिट में कैसे उनको शामिल किया जाएगा। और कुछ हमारे साथी वो हैं जो सेलेक्ट नहीं हो पाए मेरिट में, जिसको कहते हैं कि आउट हो गए, फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आया। अब वो उनके बहुत सारे डाउट्स हैं, कुछ हमारे साथी उसको चैलेंज करना चाहते हैं, वेटिंग आना चाहिए, जो खाली वैकेंसी है वो। अब recruitment rules, recruitment policy, recruitment guideline क्या कहती है उसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और क्या वेटिंग की कहीं बात कही गई है इसमें, क्योंकि एसएससी कहती है कि हम वेटिंग लिस्ट जारी नहीं करते। एसएससी कहती है कि हम किसी प्रकार का रिजर्व लिस्ट जारी नहीं करेंगे, हम सिर्फ अपना रिजल्ट बना के जो संबंधित डिपार्टमेंट है उसको दे दिया जाएगा। चलिए आइए हम डिस्कस करते हैं इसको। जो ये 2018 का जो पॉलिसी है वो है ये। इससे पहले हमने एक वीडियो में 2015 का पॉलिसी को डिस्कस किया था, उसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, वो क्या है वो भी आपको बताएंगे। ये कहाँ से जारी हुआ है, government of India, ministry of home affairs, purse to desk, ये सब वही है। सब्जेक्ट है कि एग्ज़ाम होगा। Constabulary forms the major component of the central armed police forces, कि हमारी जो कॉन्स्टेबुलरी है वो एक बहुत बड़ा पार्ट होता है हमारी फोर्सेस का, उसको भी हम बात नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट आ जाते हैं एलिजिबिलिटी फॉर अपॉइंटमेंट। अब एलिजिबिलिटी फॉर अपॉइंटमेंट जो है वो क्या है, वो है age between 18 to 23 years. The crucial date कब से होगा, ये आयु सीमा का निर्धारण कब से किया जाएगा, तो पहली जनवरी होगा। यदि आपका एग्ज़ाम जो है वो पहले हाफ में, यानी कि किसी वर्ष के पहले अर्धांश, जिसको कहते हैं कि 1 जनवरी से यदि 30 जून तक एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाता है तो आपकी आयु सीमा का निर्धारण होगा उसी साल के 1 जनवरी से, और यदि उसके बाद होता है तो 1 अगस्त से होगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे मैट्रिक वही टेंथ क्लास पास है, हाइट 170 है और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है, चेस्ट 80 से मिनिमम 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन चाहिए, यानी कि 80 से 85 होगा आपका पास होने के लिए। यदि वो 84 हो जाता है तो भी आप आउट हो जाते हैं, और ऐसा हुआ है। वीट के लिए ये कहा है कि प्रोपोर्शनेट टू द हाइट और एज होना चाहिए। अब मेडिकल स्टैंडर्ड जो है उसमें मेडिकल स्टैंडर्ड में देखिए डिस्टेंट विजन जो है वो six by six and six by nine of both eyes without wearing the glasses. अब कुछ हमारे साथी जो सिक्स बाई नाइन है उनको बड़ा डर लगता है कि ज्वाइनिंग के बाद में क्या होगा, कहीं सिक्स बाई नाइन में आउट कर दे तो जो आपका जिसको कहते हैं कि राइट हैंड पर्सन है यदि आप, तो आपका right eye six by six होना चाहिए, लेफ्ट सिक्स बाई सिक्स भी चलेगा। और सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन में बहुत कम डिफरेंस होता है। जो हमारे साथी पहली बार मेडिकल में जाते हैं उनको ये बड़ी प्रॉब्लम होती है, उनको पता नहीं होता चार्ट को कैसे पढ़ना है, और वो कुछ एक या दो जो उसके जो अक्षर होते हैं उसमें वो धोखा खा जाते हैं। जैसे वो एच और ए में बड़ा धोखा होता है उनको, एच और एम में धोखा होता है, और वो उसमें पॉइंट बन जाता है, लेकिन फिट हो जाते हैं। करेक्शन सर्जरी किसी प्रकार का जो है करेक्शनल मेजर्स जो है वो नहीं चलेंगे इसमें। अब कलर परसेप्शन जो है वो सबसे बड़ी बात है कि सी पी थ्री होना चाहिए। सी पी थ्री के हमने अलग से वीडियो बनाए हुए हैं। और बाइनोकुलर विजन जो है वो रिक्वायर्ड होना चाहिए। Visual correction of any kind is not permitted even by glasses. Glasses आप यूज़ करते हैं, आप अनफिट हैं, आपने लेज़र करवाया है वो भी अनफिट है। लेकिन एक बात यहाँ पर आपको बता दूं कि जब आप डिटेल मेडिकल में लेज़र करवा के जाते हैं तो आप पकड़ में नहीं आते हैं। लेकिन वही आपको एक बार पॉइंट मिल गया और उसके बाद आप री मेडिकल में लेज़र सर्जरी करवा के जाते हैं तो वहाँ पर आपको परेशानी हो जाती है, वो चेक हो जाता है मशीन से। इसके अलावा knock knee, flat foot, varicose veins, squint, ये सब के बारे में बताया गया है। रिलैक्सेशन, तो रिलैक्सेशन जो है वो एज में रिलैक्सेशन किसको दिया है? S C, S T, O B C and ex serviceman को, तो उनका सर्विस के अकॉर्डिंग होता ही है। हाइट, तो अब इसमें देखिए हाइट जो है वो एस टी जितना भी है हमारा उनको 162.5 है, ये सेम है हाइट जो, और फीमेल्स के लिए 150 सेंटीमीटर है सभी ऑल इंडिया एसटी जो है उसको। इसके बाद भी कुछ एसटी इसमें भी स्पेशल छूट और दी गई है जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम एंड त्रिपुरा, उनको भी दिया गया है। 160 है उनके लिए और 147.5 है फीमेल के लिए। हाइट में छूट Garhwalis, Kumaonis, Dogras, Marathas and candidates belonging to the states of Assam, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir will be 165 centimetres for male and 155 centimetres for females. उनको भी छूट दिया गया है। लेकिन ये जो छूट का जो क्राइटेरिया है ये बहुत सारे हमारे आसाम के, नॉर्थ ईस्ट के, जम्मू के जो हमारे साथी हैं उनको इस क्राइटेरिया की वजह से आउट होना पड़ गया कि ये ओबीसी, एससी, एसटी जो है उसने यदि छूट ले लिया 170 से कम है तो वो ओबीसी में ही काउंट होगा, वो वो जनरल में नहीं जा सकता। जबकि जनरल जो है वो 165 पर भर्ती हो रहा है। ओबीसी वाला जो है उसने एज में रिलैक्सेशन नहीं लिया, उसने उसका भी एज 23 से कम है। ये सबसे बड़ा पॉइंट है, इसको ही चैलेंज किया गया है, माननीय गुवाहाटी उच्च न्यायालय में इसको चैलेंज किया है। और क्या आउटकम इसका होता है, अब इसके अलावा कुछ हमारे और जो सब डिवीजन्स हैं उनके लिए भी छूट दी गई है, वो भी इसमें दिया गया है। चेस्ट में जो एसटी जो है उसको 76 सेंटीमीटर्स है और डोगराज, मराठाज, गढ़वाली, कुमाऊनी जो है उनको भी छूट दी गई है, उनका 78 है। सिर्फ ये जो 78 चेस्ट है इसकी वजह से हमारे आसाम के नॉर्थ ईस्ट के जो कुछ साथी हैं वो आउट हो गए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कहा गया है कि ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो हैं उनके लिए 77 है। अब उसको 80 है तो उसने चेस्ट में रिलैक्सेशन नहीं लिया, लेकिन यदि यहाँ पर हो जाता है वो 79 भी हो गया तो वो आउट हो गया। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस भर्ती का रहा और हम खुद नहीं समझ पा रहे हैं कि ये किस तरीके से रिजल्ट तैयार होता है। कैलकुलेशन ऑफ वैकेंसीज, अब कैलकुलेशन ऑफ वैकेंसीज के बारे में कहा गया है कि vacancies are for a recruitment year will be calculated annually financial year basis. The recruitment will be completed before the end of the year. अब देखिए एंड ऑफ द ईयर का मतलब क्या है कि एक मार्च सॉरी एक अप्रैल से जो शुरू होता है फाइनेंशियल ईयर वो ख़त्म कब होता है, वो ख़त्म होता है वो 31 मार्च को ख़त्म होता है। तो इनका कहना है कि 9 महीने में ये भर्ती पूरी हो जानी चाहिए, शुड बी, यानी कि उसको कोशिश करना चाहिए। 9 महीना छोड़ के अभी तो यहाँ पे 3 साल होने को आ रहा है, अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है कैंडिडेट्स की। इसमें एक साल तो चलिए हम मान लेते हैं कि कोरोना की वजह से डिले हो गया। Vacancies in the existing battalions force including the one which remained unfilled in the past recruitments. अब जो खाली वैकेंसी है पुराने रिक्रूटमेंट्स में उसका क्या होगा, वो भी इसमें आ जाएगी। अब जो, जो अभी 2021 की जो वैकेंसी आएगी उसमें कौन सी खाली वैकेंसी आएगी, क्या 18 वाली खाली आएगी? 18 वाली वो खाली वैकेंसी आएगी जो candidates reserve categories, special categories, area के अकॉर्डिंग जो 6000 के आसपास जो कैंडिडेट्स बचे जो सेलेक्ट नहीं हो पाए, जिसमें कि हम बात करें नागालैंड स्टेट की तो नागालैंड की वैकेंसी खाली चली गई। इसके अलावा और दूसरे कुछ स्टेट यूटी हैं वहाँ पर भी वैकेंसी खाली गई है। वो वैकेंसी तो 2018 की खाली जो है वो 2021 में शिफ्ट हो जाएगी, लेकिन 2018 के जो कैंडिडेट्स सेलेक्ट होने के बावजूद भी ज्वाइन नहीं किए या ज्वाइन करके 2 दिन बाद में वापस आ गए, उस, उस वैकेंसी का क्या होगा? क्या वो भी 2021 की वैकेंसी में शामिल हो जाएगी? वो 2021 की वैकेंसी में शामिल नहीं हो पाएगी, क्योंकि 2021 की वैकेंसी तो अभी डिक्लेयर हो जाती। सी I S F के कैंडिडेट्स ज्वाइन नहीं किए हैं, N I A S S F join नहीं किया है, उससे पहले वो वैकेंसी डिक्लेयर हो जाती है। तो उसको कैसे ये कहा जा सकता है कि वो वैकेंसी जो खाली वैकेंसी है वो हम नेक्स्ट भर्ती में, अभी, अभी अगली भर्ती कब आएगी, 2022 में आएगी, 23 में आएगी, उस समय तक वो वैकेंसी खाली पड़ी रहेगी, जबकि सरकार के पास में ऑलरेडी फिट कैंडिडेट्स अवेलेबल है।
Number of personnel required for raising of new battalions as per the schedule approved by MHA and any new post sanctioned by MHA. कोई नई रेजिंग होती है उसका नई बटालियन बनती है, ये गृह मंत्रालय के अप्रूवल से होता है। Resultant vacancies existing or likely to arise during the year because of promotions in other ranks. Constable से हेड कांस्टेबल बनता है तो कितने हेड कांस्टेबल बनते हैं, वो कांस्टेबल की वैकेंसी खाली हो जाती है। Average of last three years wastage retirement during the year. अब वेस्टेज कौन सा है, देखिए वो वेस्टेज है जो आपके साथी सेलेक्ट हो गए लेकिन वो ज्वाइन नहीं किए या वो दो दिन बाद वापस लौट आए, वो वेस्टेज है, वो स्क्रैप है vacancy. Average of last three year attritions resignations, जो इस्तीफा देकर चले गए वो। Average of last three years percentage of candidates who have not joined after their selection. अब ये देखिए यहाँ पर इसके बारे में भी साफ लिख दिया गया है कि औसत निकाला जाएगा तीन साल का पीछे का जो कैंडिडेट्स not join. अब जब ये यहाँ पे पॉलिसी बनाई जा रही है कि जो ज्वाइन नहीं किए तो इसके लिए पॉलिसी एक क्यों नहीं बनाई जा सकती कि जब आपके पास में ऑलरेडी फिट कैंडिडेट्स हैं जो तो जो ज्वाइन नहीं कर रहा है उनके लिए एक लिस्ट ही तो और निकालना है आपको, लोग तो तैयार बैठे हुए हैं। यदि एक साल से ज़्यादा हो जाता है तो आप उनका मेडिकल कर लीजिए, उसमें अनफिट हो जाए उसको घर भेज दीजिए, लेकिन कुछ तो फिट होंगे जो पीछे बचे हुए हैं उनको मौका मिलेगा। तो ये पॉलिसी बनाने वाले लोग जो हैं वो कैसे पॉलिसी बना रहे हैं, देखिए ये ऑफिस में बैठ के पॉलिसी बनती है, ये ग्राउंड रियलिटी जो है उसके आधार पर ये पॉलिसी नहीं बनाई जा रही है, ऐसा लग रहा है। Fifty percent of the anticipated vacancies on retirement, promotion etcetera of next financial year and all vacancies on account of new raising of battalions in next financial year. कि अगले साल की भी इसमें जो है कि प्रत्याशा लगाई जाएगी कि क्या होगा, कैसे होगा, कितने लोग रिटायर हो जाएंगे, कितने रिज़ाइन कर जाएंगे, प्रमोशन होगा, वो सब के आधार पर भी वैकेंसी का डिटर्मिनेशन होता है। अलॉटमेंट ऑफ वैकेंसी, सब अलॉटमेंट ऑफ वैकेंसी क्या है, sixty percent of vacancies will be allotted amongst state UT on the basis of promotion population ratio. तो यूपी का वैकेंसी ज़्यादा है तो यूपी को इसलिए वैकेंसी यूपी की ज़्यादा है कि यूपी का पॉपुलेशन ज़्यादा है। चलिए इसको हम डिस्कस नहीं करते हैं। बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट जो है उसका ये पीछे हम बात कर चुके हैं। रिजर्वेशन, अब रिजर्वेशन में देखिए S C S T O B C plus ex serviceman and other categories of personnel in accordance with the instructions issued by the government from time to time. E W S का जो वैकेंसी है वो 2021 की वैकेंसी में आएगा, उनका भी रिजर्वेशन दिया जाएगा।
The reserved vacancies will be calculated and recruitment made with reference to the allocations made to the states UTs under item 3 above. Quota for SC, ST, OBC for various states UTs will be fixed having regard to the number of SC, ST, OBC population in such states UTs. कि उस स्टेट में कितना पॉपुलेशन है percentage S C S T O B C का, उसके अकॉर्डिंग उसकी जो टोटल वैकेंसी होती है उसको उसको दिया जाता है। जैसे हरियाणा में एस टी की वैकेंसी नहीं आती है, उसकी वजह यह है कि वहाँ पर एस टी का पॉपुलेशन जो है वो उसका रेशियो बहुत कम है। अब यहाँ पर देखिए एक बात और कही जाती है कि the unfilled reserved vacancies may also be filled through special recruitment drives. देखिए ये तो कह दिया गया है यहाँ पॉलिसी में कि जो अनफिल्ड रिजर्व्ड वैकेंसीज है उसके लिए स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव्स लाए जाएं। स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव जैसा कि अभी जम्मू कश्मीर में जो स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव हुआ था जिसमें सी I S F और बी एस एफ की भर्ती हुई थी, वो स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव है। तो एक तरफ तो देखिए स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव लेकर कैंडिडेट्स जो बच गया उनको फिल करने की, जो वैकेंसी बच गई उसको फिल करने के लिए नई भर्ती करने की बात की जा रही है स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव। और दूसरी तरफ जो वैकेंसी खाली जा रही है, जो कैंडिडेट्स ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, इसका पूरा प्रूफ आ गया, इसके लिस्ट जो है वो सर्कुलेट हो रही हैं, जो हेडक्वार्टर से जो लिस्ट जारी हो रही है कि कितने कैंडिडेट्स नहीं आए उनको सेकंड ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट दिया जाए या ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट कैंसलेशन के लेटर्स जो हैं वो सर्कुलेट हो रहे हैं। जो हमारे साथी मेडिकल में बहुत मेजर प्रॉब्लम थी वो अनफिट हो गए, उनका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दिया गया, वो सब सर्कुलेट हो रहा है। और एक तरफ जो हमारे साथी जो टाई केस वाले हैं या जिनको तीन नंबर कम है, जिनको पाँच नंबर कम है, वो इंतज़ार कर रहे हैं। एक उम्मीद उन्होंने लगाई, गृह मंत्रालय को उन्होंने अप्रोच किया, बहुत सारे लेटर्स उन्होंने भेजे, लेकिन उनके जवाब आने शुरू हो गए हैं कि वैकेंसी हमने खाली वैकेंसी अगली भर्ती में शिफ्ट कर दी, खाली वैकेंसी अगली भर्ती में शिफ्ट कर दी, ये बात हो रही है। लेकिन जो ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, जो खाली है वैकेंसी, बीस परसेंट तक की वैकेंसी बहुत सारे सेंटर्स पे खाली जा रही है कि बारह सौ कैंडिडेट्स को बुलाया था, वहाँ पर आठ सौ ही आया है, तो वो चार सौ जो है उसका क्या होगा, उसको तैंतीस परसेंट जो है उसका क्या होगा, वो क्यों आप खाली रख रहे हो जब आपके पास में ऑलरेडी कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। ये पॉइंट देखिए, हम बात इसकी इसलिए कर रहे हैं कि इस पॉइंट को यदि आप चैलेंज करते हैं, हमारा जो जुडिशरी सिस्टम है, हमारे ऑनरेबल हाई कोर्ट्स हैं, यदि वहाँ पर आप ये मैटर लेकर जाते हैं तो आपका पॉइंट जो है उस पर सुनवाई हो सकती है। आप कहते हैं कि वैकेंसी खाली है, हमें ज्वाइनिंग दी जाए, फोर्स अपनी पॉलिसी रखती है कि हम क्यों ज्वाइनिंग नहीं दे सकते, और उस दोनों पॉइंट को सुनने के बाद में क्या फैसला आता है। देखिए ठीक है, हम अपनी बात कहते हैं, फोर्स अपनी बात कहेगी, दोनों पक्षों को सुना जाएगा, लेकिन आप प्रयास तो कर सकते हैं, आप प्रयास नहीं कर रहे, जिस रास्ते पर आपको जाना चाहिए आप उस पर नहीं जा रहे हैं। आप आप लोग ट्वीट कर रहे हैं, आप लोग दिल्ली जाके वहाँ पे जंतर मंतर पे आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ट्वीट करने और प्रोटेस्ट करने और जो हमारा जुडिशरी सिस्टम है उसमें चैलेंज करने में फ़र्क है। प्रधानमंत्री कार्यालय को कैंडिडेट ने चिट्ठी लिखा, उस चिट्ठी पर प्रधानमंत्री कार्यालय में सुनवाई नहीं होगी, वो चिट्ठी भी सी सी आर पी एफ के पास ही आ जानी है, रिप्लाई सी आर पी एफ के पास आएगा। फ़र्क इतना रहेगा कि एक कॉपी प्रधानमंत्री कार्यालय को भी दे दी जाएगी और रिप्लाई आपको दे दिया जाएगा कि मेडिकल में जो फिट सभी कैंडिडेट्स हैं, आप, आपको बता दिया जाएगा कि आपके मार्क्स जो लास्ट सेलेक्ट कैंडिडेट है उससे कम है, इसलिए आप सेलेक्ट नहीं हुए। आप जो अपनी बात कह रहे हैं कि मेरे दोस्त सेलेक्ट हो गए, वो ज्वाइन नहीं किए, उनकी वैकेंसी खाली जा रही है, उसका कुछ सॉल्यूशन किया जाए, उसका कोई जवाब नहीं आ रहा है अभी तक। जो जवाब जो आ रहा है वो बिल्कुल एक प्रिंटेड लेटर जो है उसके ऊपर आपका रोल नंबर फिल करके आपको रिप्लाई किया जा रहा है। रिक्रूटमेंट प्रोसीजर, अब देखिए रिक्रूटमेंट प्रोसीजर 2018 वाला जो है वो क्या था, vacancies will be release to staff selection commission SSC by respective director general of CAPF and AR, national investigation agency NIA and secretariat security force through nodal force MHA for carrying out recruitment of candidates out of the states districts as earmarked. यानी नोडल फोर्स कौन है यहाँ पे, सीआरपीएफ है nodal force. Centralise regional recruitment through staff selection commission, ये सब होगा। अब इसमें recruitment process will consist of computer based examination. यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका सीबीई या सीबीटी भी इसको बोल सकते हैं, कंप्यूटर बेस्ड, उसके बाद में पीईटी, उसके बाद में PST and medical examination. All candidates applying for the recruitment and prima facie eligible will be called for call to appear in CBE. अब सीबीई में आपका जो फिंगर जो आपने लगाया था वही फिंगर आपके आगे के प्रोसेस में भी आपका मैच होना चाहिए, वो मिसमैच हो गया, वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो गई। Based on the performance in CBE, candidates will be shortlisted for PET PST by SSC data along with application forms and department copy of CBE admit cards, attendance sheet and biometric identification of such shortlisted candidates will be provided to nodal force for conducting PST PET. यानी आपने जो एग्ज़ाम दिया था वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का काम किसका था, एसएससी का था। उसका आपका जो डेटा है वो चला, चला जाता है नोडल एजेंसी को। नोडल एजेंसी आपका पीईटी पीएसटी जो है वो करवाती है। अब PET PST allocation of candidates to the identified PST, PET and medical examination center will be made by the coordinating CAPF on the basis of the list of centers provided by the participating CAPFs.
PST PET medical examination and documentation shall be mandatory. However, PS, PST PET will only be qualifying in nature and will not carry any marks. ये वही है जो पहले था। अब यहाँ पर देखिए एक बात ये कही है कि SSC shall try to finish the recruitment process within a period of nine months. ये किसी को पता नहीं था कि नौ महीने में पूरा हो जाना चाहिए और बिल्कुल हो जाना चाहिए। नौ में नहीं होता है, बारह में हो जाना चाहिए ताकि हर साल भर्ती आ सके। जब हमारे सहायक कमांडेंट की भर्ती हर साल आती है तो सिपाही की भर्ती हर साल क्यों नहीं होती? सिपाही की भर्ती 2015 से 2018 में और फिर 2018 से अब 2021 में, और तीन साल चलती है, उसके बाद भी वेटिंग लिस्ट का कोई नाम नहीं लिया जाता है जो कैंडिडेट ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। अब इतना लंबा प्रक्रिया जब एक भर्ती प्रोसेस चलती है तो जाहिर सी बात है इसमें कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं कि जो दूसरी फोर्सेस में सेलेक्ट हो जाएंगे या दूसरी जॉब में चले जाएंगे, वो फोर्सेस में पुलिस में भर्ती हो जाएंगे। और हो भी रहा है ऐसा। इस तीन साल की अवधि में पुलिस की भर्तियां किसी किसी स्टेट में दो भर्तियां हो चुकी, तो जो यूथ है वो उधर डाइवर्ट हो गया। आरपीएफ की भर्ती हो जाती है वो वहाँ चले जाते हैं, ग्रुप डी रेलवे का हो जाता है उधर चले जाते हैं। तो जो खाली रह रहा है, हमारी बात सिर्फ एक ही है कि जो खाली रह रही है उसका भी कुछ सॉल्यूशन कर दिया जाता है तो जो हमारे साथी पीछे भटक रहे हैं उनको भी मौका मिल जाए, उनको भी वर्दी मिल जाए, उनको भी देश के लिए कुछ करने का, जिसको कहते हैं ना कि उनको भी मौका मिल जाए। और उसमें से ओवर एज हो चुके हैं, यानी वो आगे भर्ती नहीं देख सकते हैं वो। One of the forces will be declared a coordinating nodal force on annual rotation basis for conducting PST, PET and medical examination in consultation with SSC and coordinating the entire recruitment process. अब इसमें रोटेशन बेस पे सभी फोर्सेस को मौका मिलना था, लेकिन इसमें सभी फोर्सेस ने अपना काम बंटवारा कर लिया। एमएचए के द्वारा ये सब कर दिया गया कि जो सहायक कमांडेंट की भर्ती है उसकी नोडल एजेंसी एसएसबी है, सीएपीएफ सब इंस्पेक्टर की बीएसएफ है और ये एसएससी कांस्टेबल जीडी की नोडल एजेंसी सीआरपीएफ है। Method of selection, method of selection, selection will be made annually through invitation of applications after giving wide publicity by S. अब देखिए सिलेक्शन जो है वो हर साल selection will be made annually, हर साल होना चाहिए, किया जाएगा, लेकिन हर साल नहीं हो रहा है। जब तीन साल तक चल रहा है तो ये पॉइंट है आपके। देखिए ये हमारा हमारा जुडिशरी सिस्टम किसके लिए बना है? हमारा हमारा जुडिशरी सिस्टम जो है वो न्याय देने के लिए बना है। ये कहा जाता है कि न्याय होना ही नहीं चाहिए, न्याय होते हुए दिखाई भी देना चाहिए, लेकिन ये जो भर्ती की प्रक्रिया है इसमें तो अन्याय होते हुए दिख रहा है साफ कि जो ओवर एज हो गए जो हमारे साथी, उनको क्या उनको सहूलियत होगी उनको।
और जो टाई केस है, यानी कि जो बराबर नंबर पे है वो, उसको सिर्फ पार्ट ए में उसके मार्क्स कम है इसलिए वो आउट हो जाता है। अब उसका हक बनता है उसका कि यदि खाली है वैकेंसी तो उसको भी मौका दे दिया जाए, उसको बुला लिया जाए। अब उस हक के लिए उसे फाइट करना होगा। और ये हमारा भी वीडियोस बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि आप लोग पूरा जान लें कि क्या होना चाहिए और क्या हो रहा है। हंड्रेड रुपीज़ का फ़ी था इसका। The selection will be made on the basis of the following. देखिए, examination will be advertise by the SSC, ये हो गया, ये पीछे हमने डिस्कस कर लिया। Application form should be designed centrally by SSC. Application will be accepted through online mode only from candidates all over the country. Wide publicity through window advertisement including electronic media will be given in all parts of the country, especially in LW affected areas, J&K, northeastern states and border areas by MHA. ये सब बताया गया है कि वाइड पब्लिसिटी उसका होना चाहिए। डिटेल्ड सिलेबस जो है उसका वो तय कर दिया गया। On receiving online applications from the candidates, SSC will conduct CBE, computer based examination, and will provide the list data of shortlisted candidates state wise, district wise. किसको दिया जाएगा? नोडल फोर्स को दिया जाएगा PT, PST and medical documentation के लिए। At the very beginning of the recruitment process, candidates whose applications are found to be in order will be asked to appear in computer based examination. यानी फॉर्म यदि आपका सही है तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। Short listed for PST PET will be asked to go through the height bar. ये सब हो गया, हाइट बार होगा आपका। रेस में जो क्वालिफाई होंगे उनका जो अगला जो thumb impression, digital photograph and any specific identification marks in the body may be used, ये सब होगा। Those who are found eligible on biometric identification will be subjected to height, chest and weight measurements, वो सब होगा उसका। Relaxation in height and chest will be permissible only on production of, जैसे एनेक्सर 8 जो है उसका, और उसकी वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम हो गई। Appeals from candidates who are not satisfied with their physical measurement may be obtained. Such candidates will be asked to report on the day after the completion of the PST PT. जिनको चेस्ट और हाइट में यदि प्रॉब्लम होता है, जो सेटिस्फाई नहीं है, तो वो सेम डे अपील कर सकते हैं। ये पॉइंट जिसको पता होता है वो कैंडिडेट्स क्या होता है कि जो बॉर्डर जिसको कहते हैं कि हाइट होती है जिनकी, कि पूरा पूरा हाइट हो रहा है, बॉर्डर केसेस होते हैं, चेस्ट भी में भी डाउट लग रहा है, तो वो अपना एप्लीकेशन पहले से लिख कर ले जाते हैं वहाँ पे, और वो हाइट में यदि उनको आउट किया जा रहा है तो वो एप्लीकेशन देते हैं। उसके बाद में खुद सीनियर अफसर वहाँ पर आकर उसका हाइट मेजर करते हैं, और वो ऐसा हमने देखा है कि वो कैंडिडेट जो है वो हाइट उनका 170 हो जाता है और वो फिट हो जाते हैं।
Constitution of medical boards, medical board के बारे में बताया गया है, उसको हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। Physical standard PST and PET ये हो गया पूरा कि पाँच किलोमीटर रेस होगा और 1.6 किलोमीटर जो है वो फीमेल के लिए होगा और 24 मिनट्स एंड 8.5 मिनट्स जो है वो हो जाएगा यहाँ पे। और लद्दाख रीजन जो है उसके लिए छूट दिया गया है इसमें। Pregnancy at the time of PET will be considered a disqualification and pregnant female candidate shall be rejected at this stage. Pregnancy होती है तो उन बहनों का पीएसटी नहीं करवाया जाता है, सॉरी पीईटी। और एक्स सर्विसमैन जो होते हैं उनके लिए पीईटी नहीं होता है, लेकिन उनके लिए मेडिकल एग्जामिनेशन होता है उनके लिए। The commission will process the result of computer based examination, ये पूरा बताया गया है जो आपका प्रोसेस हो चुका है। रिटन टेस्ट के बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे। हमारा पॉइंट ये है कि जो हमारे साथी सेलेक्ट नहीं हुए हैं, क्या उनको कहीं ना कहीं इस रिक्रूटमेंट का जो पॉलिसी है इसमें कोई पॉइंट उनके लिए मिल सकता है कि जो वेटिंग की बात हम कर सकें, हम कहीं न्याय के लिए गुहार लगा सकें कि वेटिंग होना चाहिए। अब क्वेश्चन पेपर और वो सब बात नहीं करेंगे हम। हम देखिए यहाँ पर बात करेंगे कि ये मेडिकल एग्जामिनेशन हो जाता है, मेडिकल छोड़ दीजिए, अभी मेडिकल भी डिस्कस नहीं करेंगे। डॉक्यूमेंटेशन जो है वो हो गया। After conduct of DME RME result of candidates will be given to the commission by nodal force along with verified data of fit candidates in soft copy within a period of one month after completion of re-medical examination. वो सब दिया जाएगा। मेरिट लिस्ट किस आधार पर बनाई जाएगी। अब देखिए मेरिट लिस्ट जो है उसमें एक बात यहाँ पर कही जा रही है कि लास्ट वाला जो है वो पढ़ देते हैं आपके लिए। The commission will prepare and declare the final list of selected candidates stage wise, indicating district wise quota selection also wherever applicable, along with the force allocation on its website, and send the relevant data to the nodal force as done by UPSC in case of CAPF assistant commandant. अब देखिए यहाँ पर MHA ने पॉलिसी बनाते समय CAPF assistant commandant की जो भर्ती होती है यूपीएससी के माध्यम से, उससे तो उस प्रक्रिया से कंपेयर कर दिया कि जिस तरीके से यूपीएससी के द्वारा किया जाता है सीएपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट की भर्ती में, वही प्रोसेस फॉलो किया जाए। लेकिन यहाँ पर एक बात आ जाती है कि सीएपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट में तो रिजर्व लिस्ट आती है, तो एसएससी कांस्टेबल जीडी में रिजर्व लिस्ट क्यों नहीं आ सकती?
कि मतलब ऐसा क्या वजह क्या है इसकी। यदि आप लोग जाते हैं कहीं इसको चैलेंज करते हैं प्रोसेस को, तो आपको कम से कम जानने को तो मिलेगा। देखिए, मैं नहीं कहता कि आपका जो फाइनल आउटकम क्या होता है उस स्टेज का, लेकिन आपका ये डाउट तो क्लियर हो जाएगा कि जब यूपीएससी सहायक कमांडेंट भर्ती में रिजर्व लिस्ट आती है तो सिपाही की भर्ती में रिजर्व लिस्ट क्यों नहीं आती, हवलदार की भर्ती में रिजर्व लिस्ट क्यों नहीं आती, सब इंस्पेक्टर की भर्ती में रिजर्व लिस्ट क्यों नहीं आती। अब इसके बाद में देखिए एक पॉइंट जिस पे और आते हैं अपन कि जहाँ पर वेटिंग लिस्ट के बारे में भी इसमें कुछ कहा गया है। वेटिंग लिस्ट के बारे में यहाँ पर क्या कहा गया है ये सब देखिए, ये जर्नल, ये सब जो है 15 पॉइंट प्रोग्राम्स, ये पहले के वीडियो में भी हम डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर आपके जो काम का जो पॉइंट है वो ये है कि वेटिंग लिस्ट के बारे में भी क्या इस पॉलिसी में कुछ कहा गया है। तो वेटिंग लिस्ट के बारे में इस पॉलिसी में कहा गया है, क्या कहा गया है यहाँ पर देखिए आपको दिखाते हैं। After the above additional measures to be taken for ensuring filling up vacancies in the border district of the respective border guarding forces, the vacancies still remaining unfilled from such border district shall be informed to SSC, who shall fill up the same out of the candidates from the particular border state. अब देखिए यहाँ पर ये जो है इसको मैं आपको हिंदी में समझा देता हूँ कि हम बात करते हैं, सपोज कीजिए राजस्थान के चार डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट हैं, उनकी वैकेंसी खाली रह जाती है, तो उसके लिए जो नोडल फोर्स है वो एसएससी को सूचित करती है। एसएससी वहाँ पर जो बॉर्डर एरिया के अलावा जो जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया है राजस्थान का, उसमें से उन वैकेंसी को फिल कर सकती है। यानी कि बॉर्डर की वैकेंसी जो है वो एक स्टेट के अंदर ही शिफ्ट की जा सकती है, ये पॉलिसी है। Therefore to give effect to this, SSC shall maintain a waiting list in case of the border state to the extent of total number of vacancies which remain unfilled with respect to the border state concerned. अब जो अनफिल्ड हुई उनकी तो यहाँ पर बात हो गई कि उनके लिए तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट होगा, तो बॉर्डर, बॉर्डर एरिया की यदि वैकेंसी खाली रह जाती है तो उसको जनरल डिस्ट्रिक्ट से फिल कर लिया जाए, इसके लिए एसएससी एक वेटिंग लिस्ट बना कर रखेगी। तो ये बताया जाए यहाँ पर कि एसएससी वही काम उन कैंडिडेट्स के साथ में क्यों नहीं कर सकती जो सेलेक्ट होकर ज्वाइन नहीं करने जा रहे हैं। ये भी तो क्लियर हो गया, ये भी तो वैकेंसी खाली रह रही है, फिल हो गई तो क्या हुआ, वो कैंडिडेट्स ऑलरेडी कहीं दूसरी जगह सेलेक्ट हो गए हैं, या आपने दो लेटर उनको भेजे, आप वो दोनों ऑफ़र ऑफ अपॉइंटमेंट स्वीकार नहीं किए, उसके बाद उनका ऑफ़र ऑफ अपॉइंटमेंट रिजेक्ट करने का भी उनको लेटर भेज दिया गया है। तो आपके पास में प्रूफ हो गया कि हमारी वैकेंसी खाली है। अब जो नोडल फोर्स है वो इसके बाद थोड़ा सा एक्सरसाइज उसको और करना पड़े कि नोडल फोर्स यहाँ पर जितनी वैकेंसी खाली रह रही है उसको एसएससी को दे दे डिमांड कि ये हमारी खाली रह रही है, इसमें कितने कैंडिडेट्स वेटिंग हो सकते हैं, ये भी कर दिया जाए तो कम से कम हमारे बीस हज़ार साथी ऐसे हैं जिनको शायद फ़ायदा हो जाए। हमारा सिर्फ मकसद यही है। देखिए, जो पीछे छूट गए, जो जो सेलेक्ट हो गए हैं उनको हम बधाई देते हैं, शुभकामनाएं देते हैं कि उनको वर्दी मिल गई, लेकिन जो पीछे छूट गए हैं वो भी उन्हीं के साथी हैं जो कोई पॉइंट एक नंबर से छंट गया, जो जो पॉइंट जीरो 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 वन से छंट गया, या जो जिसको नंबर बराबर है उसको उसके बराबर मार्क्स वाला सेलेक्ट हो गया है, लेकिन इसको पार्ट ए में इसको कम मार्क्स थे, या इसको पार्ट बी में कम थे, या इसकी जो आयु है वो कम रह गई, या इसका नाम जो है वो इसका नाम सुरेश है इसलिए इससे पहले वाला अजय और अशोक, विक्रम, सॉरी हरीश, जो भी इससे पहले वाले जो हैं वो सेलेक्ट हो गए। तो वो पॉइंट की हम बात कर रहे हैं कि जो बचे हुए हैं पीछे वो भी आपके ही साथी हैं, उनका भी हक बनता है, वो भी भारत माँ के बेटे हैं, वो कहीं विदेश से नहीं आए हैं। बस बदकिस्मती ये रही कि उनको थोड़ा सा मार्क्स कम रह गया, या उनको पार्ट ए का मार्क्स उनको कम रह गया, या कहें कि वो एक क्वेश्चन उनका गलत हो गया था, तो यहाँ पर सारा खेल जो है उसकी वजह से हो गया। या उनको ये भी हो सकता है कि उनको जो नॉर्मलाइजेशन हुआ था उसमें उनके मार्क्स किसी के कम हो गए। तो फिर अब हमने देखी, जब आपका रिज़ल्ट निकला तब हमने बड़ी कोशिश की कि आपकी बात जो है वो गृह मंत्री जी तक पहुँचे और वहाँ से ही आपका सॉल्यूशन हो जाए, लेकिन वो गृह मंत्री जी तक जो बात पहुँचाई उससे कोई सॉल्यूशन हमें नहीं लगता कि उससे हुआ इसका, क्योंकि वहाँ जो कैंडिडेट्स ने लेटर भेजे थे, रिप्रेजेंटेशन दिया था, उनके रिप्लाई आना शुरू हो गए हैं और एक प्रिंटेड प्रोफॉर्मा है उसमें रिप्लाई आ रहा है आपका रोल नंबर और मार्क्स फिल करके कि आपको लास्ट सेलेक्ट कैंडिडेट से कम नंबर रह गया इसलिए आप आउट हो गए। ये तो आपको भी पता है, ये तो हमें भी पता है कि लास्ट सेलेक्ट कैंडिडेट से कम नंबर रह गया इसीलिए तो आउट हो गए, वरना तो हम भी सेलेक्ट हो जाते साहब। हमारी मांग यह है कि जो सेलेक्ट नहीं हो रहा है, जो सॉरी जो सेलेक्ट हो गया है और ज्वाइन नहीं कर रहा है, या जो ज्वाइन करके दो दिन बाद वापस आ जाता है, उनकी जो वैकेंसी जो बच रही है उसको आप आगे शिफ्ट कर रहे हैं। उसको आगे शिफ्ट करने की बजाय उसको वो जो हमारे पीछे बैठे हुए हैं कैंडिडेट्स, जो मेडिकल फिट हैं, सब कुछ फिट है उनका, वो भी बिल्कुल उन्हीं साथियों की तरह हैं जो सेलेक्ट हो गए।
तो वो मांग है यहाँ पे। और यदि ये मांग भी हो जाती है तो हमारे कितने साथियों को यहाँ पर फ़ायदा हो जाता है। तो फिर इस वीडियो के माध्यम से हम माननीय गृह मंत्री जी से गुहार लगाते हैं कि इस पर कुछ गौर किया जाए तो ये काम संभव हो सकता है। ये कैसे हो सकता है, ये आप आदेश करते हैं तो बिल्कुल हो सकता है। और हमारे जो पीछे साथी बच गए हैं उनका यहाँ पर कहीं ना कहीं उनको मौका मिल सकता है। और हमारे उन तमाम साथियों से भी हम यहाँ पर कहना चाहते हैं कि जो पीछे बच गए कि आप अपना फाइट जो है वो जारी रखिए। आपका रिप्रेजेंटेशन देने का आपका काम था, आपने दिया, रिप्रेजेंटेशन का रिप्लाई आ गया है। तो अब हमारा जुडिशरी सिस्टम है, इसके लिए हमारे ऑनरेबल हाई कोर्ट्स हैं, आप उनको अप्रोच कर सकते हैं। आप इसको डिस्कस कीजिए कि अब रुकना नहीं, थमना नहीं, अब ठानना है। क्योंकि यदि आप ठानेंगे नहीं तो आपका मौका चला गया है। कि क्या ठानना है, वर्दी को हर हाल में पाना है। जय हिंद।